आज हम देखेंगे डेजीज ऑफ फिल्ड्स एंड हर्टी कल्चर क्राप्स एंडियर मेनेजमेंट का कोश्चन पेपर जो भी सिए जी फिफ सेमेस्टर का है दोजार एकिस बाइस सत्र का इसमें देखेंगे कि कौन-कौन से कोश्चन्स पूछे गए हैं इसमें जो है पाहले कोश्चन्स में एड दिये गए है यह सर्वांगी फफू नासेक्स जानी सिस्टेमिक फंजी साइड भी है नेम एनी टू फंगल डिजिज आफ राइस विदियर काजल अरिजिनम तुंगरू डिजिज आप राइस नेक्स्ट है नेम एनी टू वाइरल डि पी मैनेजमेंट आप ग्वावाव विल्ट है अब सेक्शन नमबर बी देखेंगे इसमें कौन से कोश्चन्स पूछे गए हैं यानि अटेंट टेनी टू कोश्चन्स फ्राम दिस सेक्शन एंसर इसकोश्चन एबाउट त्रीहंड़ वर्स इसकोश्चन के रिज फाइम मार और मावावावाव एंठरेग मोच क्या होता है नेक्स्ट है आइडियाल करेक्टरिस्टिक करेक्टर साव पंजी साइट के अदर्स गूर क्या हैं फिफ्फ है गिव अ ब्रीफ डिसक्रिप्सान और या लो वेन मोजे का फोकरा और नेक्स्ट है सेक्शन नमबर सी section number c में देखेंगे long answer type questions है 600 words में इनके answer करने है 12 marks का एक questions है यानि two करने इसमे पाहला describe in detail symptom, causal, arrhythm, etiology, disease cycle and management of ticka disease यानि टिका रोग के लच्छान, कामा रोग कारक, हेतु की रोग चक्रुबा प्रबंदन का वर्णन कीजिए 7 number question है describe in detail about symptom, causal, arrhythm, etiology, disease cycle and management of green ear disease आप बाजरा along with suitable diagram यानि बाजरा के हरित वाली रोग के लच्छान लिखना है रोग कारक लिखना है हेतु की रोग चक्रुबा प्रबंदन के बारे में चित्रो की सायता से वर्ण करना है 8 number questions है give the name of two important diseases आप बनाना वी दियर काजल आर्निजम इरोबोरेट वन डिजीज विद सिम्टम इटियोलोजी डिजीज साइक्ल यानि केले में लगने वाली किनी दो बीमारीों के नाम लिखना है रोग कारक के साथ इन में से किसी एक आविस्तत वरण प्रबंदन के साथ दीजी और नाइन नमबर कोशन राइट साथ एंसर्स अन्दर फालोव इंडिजीज यानि इसमें चारू करने हैं तीन मार्स के हैं तोबको मोजेक वाइरस और फ्रूट राट ब्रिंजल फ्रूट राट ब्रिंजल साथ राट आप चिंजर लीफ करला पपाया थैंक्स पार वाचिंग आप लोगों को चेक लगे तो लाइक एंड शेर करें